आपके लिए फ्री टेस्ट सीरीज़ हम महीने में एक बार प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। महीने में एटलीस्ट आपका एक टेस्ट हो जाएगा, तीन महीने रहते हैं तो टोटल तीन टेस्ट हो गए, ठीक है। हिंदी मीडियम वाले बच्चों का थोड़ा होता है कि हम कहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, तो हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए हम सिर्फ टेस्ट लेके आ रहे हैं, सैंपल पेपर पीडीएफ होंगी, ट्वेंटी पेपर्स होंगे उसमें, AIIMS bsc nursing के पैटर्न पे होंगे, तो आप वो ज्वाइन करते हैं, वो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। उसके अलावा देखो बात करें हमारे कोर्स से लास्ट ईयर भी दो हज़ार इक्कीस में ट्वेंटी फोर्टी सेवन क्वेश्चन डायरेक्ट आए हैं एंड ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में हमारे कोर्स से सिक्सटी थ्री क्वेश्चन डायरेक्ट आए हैं। तो हम हमारे कोर्स से ये अश्योरिटी आपको दे सकते हैं कि आपको सिक्सटी तक क्वेश्चन मिल जाएंगे। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि हम सिर्फ टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर ले तो क्या उसमें से हमें डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेंगे। टेस्ट सीरीज से आपको हो सकता है कि दस तक क्वेश्चन, दस से बारह तक क्वेश्चन मिल जाए, बट हाँ इतने क्वेश्चन ऑब्वियसली आपको सिर्फ टेस्ट सीरीज से नहीं मिल सकते हैं, क्योंकि वो टेस्ट सीरीज आपको इवेलुएट करने के लिए होती है कि आपका पेपर कैसे चल रहा है, राइट, आपकी तैयारी कैसे चल रही है, तो ये चीज़ है। Hello friends, welcome to our channel medical full guidance. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे AIIMS bsc nursing and paramedical 2023 के बारे में, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म आ गए हैं, कैसे फिल करना है, क्या बेसिक रजिस्ट्रेशन है, आरयूसी कोड है या फिर आपका फाइनल रजिस्ट्रेशन है, वो सारी मैंने वीडियो में डिस्कस कर दिया था। जो भी डाउट थे आपके मैंने वो भी पूरे क्लियर करने की कोशिश की है। और अगर आपने मुझसे व्हाट्सएप पे किसी बच्चे ने डाउट पूछा है तो कोई ऐसा स्पेसिफिक डाउट नहीं था जो कि मुझे यहाँ बताने की जरूरत हो, क्योंकि लास्ट वीडियो में वो सारी चीज़ें कवर्ड थी। तो एप्लीकेशन फॉर्म के रिगार्डिंग I hope अब सबको कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। अब एक बार बेसिक रजिस्ट्रेशन जिसका कभी नहीं हुआ, मतलब अभी जो फ्रेशर्स इसके लिए अप्लाई करेगा वो डेफिनेटली बेसिक रजिस्ट्रेशन करवाएगा, जिसने दिया था या फिर पेपर नहीं दिया, एडमिट कार्ड नहीं निकलवाया या फाइनल रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया, जो भी है वो बेसिक रजिस्ट्रेशन करवाने की उनको ज़रूरत नहीं है। बट आप अपनी फ़ोटोज़ है, आईडी वगैरह जो भी है वो आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ आपकी पॉसिबल है। कोई फ़ोन नंबर आपको चेंज करना है, ईमेल चेंज करना है, वो आप वहाँ से कर सकते हो। अब बात करते हैं हम सिलेबस के बारे में और प्रिपरेशन के हमारे पास थ्री मंथ्स लेफ्ट है, तो हम अपनी तैयारी जो है वो कैसे कर सकते हैं, ठीक है। देखो सिलेबस में बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, अगर मैं ये वीडियो बना दूंगी एक बार तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी आएगा सिलेबस, या फिर बच्चे मुझे पर्सनली कॉल करके बोलते हैं कि दीप सिलेबस क्या है कंप्लीट सिलेबस के लिए, मतलब complete AIIMS BSc nursing exams के लिए। तो यहाँ पे देखो सिलेबस आपका, अगर paramedical की बात करूँ, अगर आप मैथ स्टूडेंट हैं, मतलब मैथ से अगर आप कर रहे हो तो आपका पीसीएम आएगा पेपर में, ठीक है। और मैथ के आपके जो भी आपके तीनों सब्जेक्ट है इसमें इलेवंथ ट्वेल्थ का कंप्लीट आएगा, जो भी आपका है हर एक चैप्टर। अगर आप paramedical बायो साइड से कर रहे हो तो पीसीबी आएगा, कंप्लीट साइड से आएगा, ठीक है। मतलब इलेवंथ ट्वेल्थ की एनसीईआरटी कंप्लीट आएगी, हर एक चैप्टर आएगा। उसके बाद हम बात करेंगे केमिस्ट्री के बारे में, sorry AIIMS BSc nursing, BSc nursing के बारे में। तो bsc nursing का क्या सीन है, यहाँ पे आपका पीसीबी तो आता ही है, बट यहाँ पे जीके ऐड हो जाती है। तो जीके आपकी जनरल एप्टीट्यूड वगैरह, लोकल रीजनिंग जो भी है वो चीज़ें आती है। और यहाँ अगर हम बात करें तो अगेन इलेवन ट्वेल्थ की कंप्लीट पीसीबी आएगी। यहाँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपका इलेवंथ का फोर्टी परसेंट आएगा या ट्वेल्थ का आपका सिक्सटी परसेंट आएगा, ठीक है। अगर ये चीज़ देखो थोड़ी बहुत है भी, एक पॉइंट पे आप मान के चलिए कि इलेवंथ का फोर्टी आएगा और ट्वेल्थ का सिक्सटी आएगा, तो यहाँ पे देखो अगर बायो के क्वेश्चन आते हैं टोटल पेपर में तीस, ठीक है, इसके पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन में कितना होगा फिफ्टी, ठीक है। अगर हम इलेवंथ के बारह क्वेश्चन कर दें और इसके हम कर दें सत्रह क्वेश्चन, अठारह क्वेश्चन, तो यहाँ पे अगर ये इलेवंथ का पोर्शन है, ये ट्वेल्थ का पोर्शन है, तो अगर आप सिर्फ ट्वेल्थ का करके जाओगे, इन बारह क्वेश्चन को छोड़ दोगे तो क्या आपका सिलेक्शन हो जाएगा ईजिली? नहीं होगा, क्योंकि आप ये अठारह क्वेश्चन भी सही नहीं करके आओगे। इन अठारह में से कुछ क्वेश्चन आपको आते नहीं होंगे, अठारह में से कुछ आपके गलत हो जाएंगे और कुछ ही होंगे जो आपको आते होंगे, ठीक है। तो अराउंड अगर हम टेन या ट्वेल्व भी मान के चले तो ये सीन रहेगा। अगर सेम फिजिक्स केमिस्ट्री में माने तो अगर बारह बारह नंबर भी मान ले तो कितने मार्क्स हो गए आपके, थर्टी सिक्स, सिलेक्शन होगा ही नहीं, ठीक है। तो वो चीज़ नहीं करनी है। इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के रिगार्डिंग देखो, इंपॉर्टेंट हम क्या करते हैं, जो हमारा कोर्स हम प्रोवाइड करते हैं उसमें हम क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के साथ जैसे होते हैं ना इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही हम करवाते हैं हमारे कोर्स के अंदर। तो अगर वो फिर हम आपको अगर सिलेक्टिव चैप्टर्स करके दे रहे हैं तो आप सिर्फ वही पर्टिकुलर टॉपिक करोगे जो हमने आपको दिए हैं। तो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स का यहाँ पे मेन सीन नहीं है, यहाँ पे मेन, क्योंकि देखो अगर फिजिक्स के चालीस चैप्टर हैं और क्वेश्चन आ रहे हैं फिजिक्स के तीस, तो ये तीस क्वेश्चन किन चालीस मतलब चैप्टर्स में से आ रहे हैं आप नहीं बता सकते, बट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अब चालीस के चालीस चैप्टर कर लो, बट यहाँ पे जो मेन टॉपिक्स है वो तो आप एटलीस्ट करो, ठीक है। <clears throat> तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। आगे बात करते हैं, आप जैसे हमारे पास में फरवरी जा चुकी है ऑलमोस्ट, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई, जून में आपका पेपर हो जाएगा। मई अगर हम देखें तो हमारे पास मेन जो पेपर के महीने बचे हैं वो तीन हैं, ठीक है। अब एक बार थोड़ा सा मैं अपने कोर्स के बारे में भी यहाँ पे बच्चों को बता दूँ, जो भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कोर्स लिया हुआ है उनको भी काफ़ी चिंता है कि हमारा सिलेबस कब कंप्लीट होगा। तो हमने हमारे कोर्स में इलेवंथ की फिजिक्स करवा दी है, ठीक है, इलेवंथ की बायो कंप्लीट करवा दी है और फिजिकल केमिस्ट्री इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों की ही हो चुकी है कंप्लीट, ठीक है। इसके आज आपको क्या मिल जाएंगे, हैंड नोट्स मिल जाएंगे, ये इसके हैंड नोट्स रहते हैं I know, तो वो आपको आज अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। अब हमारी जो आज आपकी अट्ठारह उन्नीस तारीख है, तो यहाँ पे हम उन्नीस तारीख से अट्ठाईस फरवरी तक हमारे ट्वेल्थ फिजिक्स कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ट्वेल्थ फिजिक्स इसलिए करेंगे इतने टाइम में क्योंकि फिजिक्स है और ज़रूरी है और खासकर ट्वेल्थ की है तो आपको टाइम भी मिल जाएगा। और साथ ये नहीं है कि आप मेरे साथ सिर्फ यही चीज़ करो, अब इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में आप इन चीज़ों को मल्टीपल टाइम रिवाइज कर सकते हो। मैंने इलेवंथ इसी वजह से फिजिक्स पहले करवाई है तो कि आप बार बार उसको रिवाइज करके उसको मजबूत कर सकें, ठीक है। अब इन दिनों में आपका शेड्यूल कैसे होना चाहिए, जैसे मान लो आपने आप ऐसे कॉलम ज़रूर बनाइएगा क्योंकि बहुत इफेक्टिव होती हैं चीज़ें। देखो जैसे एक कॉलम में अपने चैप्टर्स के नेम रखना, ठीक है। उस चैप्टर के नेम में जैसे मैं आपको जो थोड़ा सा एंड आएगा, जैसे मार्च या आपका मिड ऑफ मार्च आएगा, तो मैं आपको इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी बता दूंगी। तो तब तक के लिए पहले आपको यहाँ पे सारे चैप्टर्स लिखने हैं, ठीक है। आपने नाम लिख लिए, इनकी वीडियो आपने जैसे देखो इलेवंथ फिजिक्स के सारे बच्चों ने वीडियोस देख ली होगी और मैंने फ्री भी प्रोवाइड किया है माइंड मैप की वीडियोस जो यूट्यूब चैनल है हमारा वहाँ पे, तो आप वहाँ से भी उसको चेकआउट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको टिक लगाना है कि हाँ इस चैप्टर के मैंने वीडियो देख ली है, हैंड नोट्स मैंने इसके बना लिए हैं, मैंने इसका क्वेश्चन बैंक जो दिया था वो सोल्व कर लिया है। और यहाँ पे आपको जैसे R one, R two, R three revision section बनाने हैं कि एक बार रिविजन मैंने इसकी कर ली है कंप्लीट तीनों चारों चीज़ों की, टेस्ट भी दे दिया है, ये भी कर लिया और रिविजन फिर दूसरी, इस तरीके से भी आपको करना है, ठीक है। ताकि जो मैं आपको टाइम दे रही हूँ बीच में उसमें आप मल्टीपल टाइम उस चीज़ को कर पाओ। अगर कर, जैसे अगर आपको इतना टाइम मिला था फरवरी में, अगर आप चाहते तो eleventh and twelfth sorry eleventh की बायो एंड इलेवंथ की फिजिक्स को आप बहुत अच्छे से दो से तीन बार कर सकते थे। और जिसने किया होगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा भी कि किस किस बच्चे ने ये चीज़ करी है कि इलेवंथ और फिजिक्स और बायो आपने पूरी अच्छे से कर लिया दो तीन बार। अभी हमारा जैसे फिर क्या रह जाएगा ट्वेल्थ फिजिक्स के बाद, ट्वेल्थ फिजिक्स के बाद हमारी ट्वेल्थ बायो रह जाएगी, इनऑर्गेनिक रह जाएगी एंड ऑर्गेनिक रह जाएगी, ठीक है। एक हफ्ते में हम ये करेंगे एंड एक हफ्ते में हम ये दोनों चीज़ें कर लेंगे, तो मिड ऑफ मार्च तक अराउंड आपका सिलेबस कंप्लीट, ठीक है। मेन चीज़ें आपकी हो चुकी हैं। यहाँ पे ये जो चीज़ें हैं ना, ये ऐसी चीज़ें हैं जैसे आपको होता है ना कि अब बस एक बार पढ़ोगे तो चीज़ें याद हो जाएंगी।
और लास्ट में आपका जैसे ये सारा सिलेबस हो जाएगा, उसके बाद आपको मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन सीरीज और साथ में वन सब्जेक्ट पीडीएफ मिलेगी। वन सब्जेक्ट पीडीएफ में क्या होगा, वन सब्जेक्ट पीडीएफ में जैसे कंप्लीट बायो है इलेवंथ की और ट्वेल्थ की, तो उनके आपको 500 क्वेश्चन मिलेंगे मिक्सचर हर एक चैप्टर के, वो आपको सोल्व करने होंगे। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के 250 क्वेश्चन आपको मिलेंगे, पूरी इनऑर्गेनिक से होंगे, वो सोल्व करने होंगे। ये क्वेश्चन आपको मल्टीपल टाइम करने हैं, क्योंकि मार्च, अप्रैल और मई, ठीक है, तीन महीने हैं आपके पास में, तो कोशिश करनी है आप इनको चार, तीन से चार बार तो करो ही, ठीक है, महीने में एक बार इन क्वेश्चन का रिव्यू ले लो। उसके अलावा देखो यही चीज़ हो सकती है। और जो बच्चे खुद से कर रहे हैं, जैसे इन बच्चों का तो मैंने बता दिया कि आप लोग अगर मैं जो चीज़ प्रोवाइड कर रही हूँ उसके साथ साथ आपको करना है, बट जो बच्चे जो इन्होंने कोर्स ज्वाइन नहीं किया है वो क्या कर सकते हैं, मैंने यूट्यूब चैनल पर फ्री वीडियोस भी प्रोवाइड की हैं, क्वेश्चन की भी और आपकी थ्योरी की भी, आप वो चेकआउट कर सकते हो। उसके बेसिस पर आप देख सकते हो कि आपको कितने लेवल की तैयारी करनी है। उसके बाद जैसे देखो आपके पास तीन महीने हैं, नाइन्टी डेज़ हैं ऑलमोस्ट, तो फोर्टी फाइव डेज़ और फोर्टी फाइव डेज़ में उसको स्प्लिट कर लो, ठीक है। इसमें अपना सिलेबस पूरा करो अगर आप जीरो लेवल पे हो, अगर नहीं हो तो फिर इसके पंद्रह दिन हटा दो यहाँ पे और तीस दिन इधर कर दो। पंद्रह दिन में जो थोड़ा बहुत बचा कुछ सिलेबस है वो कंप्लीट करो। अगर आपका सही से तैयारी हो रही है, कुछ चैप्टर रहते हैं, और इन तीस दिनों में रिविजन करो, फिर इस तीस दिनों में फिर रिविजन करो और पंद्रह दिन को आप क्या करो, अगली रिविजन लास्ट रिविजन के लिए रख दो, ठीक है। और साथ में टेस्ट सीरीज़ ज़रूर दो, टेस्ट सीरीज़ बहुत अच्छी होती है और हम अभी आपको फ्री टेस्ट सीरीज़ भी प्रोवाइड करेंगे। आपकी महीने में तीन महीने हैं तो महीने में मैं एक टेस्ट सीरीज़ आपको दूंगी जो कि फ्री होगी और मे भी आपके लिए बेनिफिशियल होगी। बट फ्री के चक्कर में मत रहो, अगर तैयारी करनी है, सिलेक्शन लेना है तो टेस्ट सीरीज़ तो ज्वाइन करनी पड़ेगी। वो आपको ज्वाइन करके आपको बताएंगे कि आपकी तैयारी किस हिसाब की चल रही है। हिंदी मीडियम स्टूडेंट कैसे तैयारी कर सकते हैं, हिंदी मीडियम के लिए हम हमारी सैंपल पेपर पीडीएफ लेके आ रहे हैं, ट्वेंटी पेपर्स उसमें होंगे, वो आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। पीडीएफ फॉर्म में होगा, उसमें सॉल्यूशन भी आपका होगा, बट हाँ डेफिनेटली वो आपकी पीडीएफ फॉर्म रहेगी, क्योंकि हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी कम होते हैं तो वो मैनेज नहीं हो पाती है सारी चीज़ें उनके लिए, ठीक है। और कोई अगर डाउट या क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। बाकी मैं आपका नंबर भी प्रोवाइड कर दूँगी, जो भी आपका कोर्स के रिलेटेड डाउट रहेगा वो आप मुझे डायरेक्ट व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you for watching this video.